किसी ने एक मन की अपनी शंका लिख कर के भेजी थी साहब जी के पास कि मैं KABIR साहब का शिष्य नहीं हूँ, उनके किसी परंपरा के गुरु से दीक्षित नहीं हूँ, फिर भी उनका ग्रंथ पढ़ता हूँ। मैं दीक्षित शिष्य नहीं हूँ, फिर भी उनका ग्रंथ पढ़ता हूँ, तो क्या यह उचित है? इससे लाभ होगा? पूछने का आशय है कि गुरु तो मैंने नहीं माना, लेकिन फिर भी पुस्तकें उनके द्वारा लिखी हुई पढ़ता हूँ, KABIR साहब की परंपरा की पुस्तकें पढ़ता हूँ, दीक्षित नहीं हूँ, तो उससे कुछ लाभ होगा या नहीं होगा? यह ठीक है या नहीं? कई गुरु कहा करते हैं, जब तक तुम दीक्षा नहीं लोगे तब तक पूरा लाभ नहीं मिलेगा। उनका जवाब है, किसी का ग्रंथ पढ़ने के लिए यह आवश्यक नहीं है कि उनका शिष्य हुआ जाए। आप उनके ग्रंथ पढ़ते हैं, यह सर्वथा उचित है। महापुरुषों की वाणियों से प्रेरणा लेकर उनके अनुसार चलना यही शिष्यत्व है। जो उनके कहे अनुसार चले वही उनका शिष्य है। सदगुरु ने तो कहा है, कहीं KABIR सोई जन मेरा, जो घर की रारी निबेरे। जो अपने शरीर रूपी घर के इच्छा चाहना झगड़े को मिटा दे वही मेरा शिष्य है।
आदमी अपने जीवन में अनेक संतों, विद्वानों एवं लेखकों की पुस्तकें पढ़ता है। किसका किसका शिष्य बनेगा वह? जितना बने अधिक से अधिक ग्रंथों का स्वाध्याय करते रहो और उनसे प्राप्त सद्विचारों को जीवन में लाते रहो। यही उन संतों के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करना है और यही उनका शिष्य होना है। शिष्य वह है जो शासन अर्थात उपदेश माने। बुद्ध के लिए बौद्ध ग्रंथों में अनुशास्ता शब्द आता है। अनुशास्ता, गुरु शब्द नहीं आता। शायद उस समय यह शब्द इतना प्रचलन में ना रहा हो। गुरु शब्द नहीं आता है बुद्ध के लिए। अनुशास्ता शब्द आता है और कल्याण मित्र, ये दो शब्द आते हैं। कल्याण मित्र का अर्थ है वह मित्र जो कल्याण में सहयोगी बने। और दूसरा शब्द आता है अनुशास्ता। अनु हटा दें और शास्ता, शास्ता शासन से आया है, जिसके शासन में लोग, जिसके शासन को लोग अनुसरण करें वह अनुशास्ता। बुद्ध के लिए गुरु शब्द नहीं आता है। क्यों नहीं आता? उस समय शायद गुरु शब्द का इतना प्रचलन ना रहा हो। जैसे गॉड शब्द है, बहुत पुराना नहीं है। पुराने ग्रंथों में गॉड, ईश्वर शब्द नहीं मिलते हैं, ये बाद के शब्द हैं। तो अनुशास्ता शब्द उस समय चलता था बुद्ध के लिए। तो जिसका शासन हमारा मन स्वीकार करे वह हमारे अनुशास्ता हैं। साहेब जी ने लिखा है, शिष्य वह है जो शासन माने। किसी से दीक्षा ले लेना मात्र ही उसका शिष्य होना नहीं है, यह तो औपचारिकता है। जो उनके शिक्षा उपदेश को ग्रहण करे वही असली शिष्य है।
आपने कहा KABIR साहब का शिष्य नहीं हूं, जिनका शरीर सैकड़ों वर्ष पूर्व छूट चुका है उनका शिष्य कैसे हो सकते हैं? जो गुरु वर्तमान में उपस्थित हों, जिनसे मुलाकात होती है, उनका शिष्य हुआ जा सकता है। शिष्य होने का अर्थ है उनके बताए मार्ग पर चलना। KABIR साहब की विचारधारा बहुत उदार है, बहुत लिबरल है। क्या पूजा करने से, अगला प्रश्न, देवी देवता मनुष्य की मांग पूरा कर देते हैं? पूजा करने से क्या देवी देवता हमारी मांगों को पूरा कर देते हैं? साहब जी का जवाब है, पूजा करने से मन प्रसन्न होता है और मन में थोड़ी शांति और संतोष का अनुभव होता है। कोई किसी सांसारिक वस्तु की प्राप्ति के लिए पूजा करता हो, यह गलत है। न बाहर कहीं कोई देवी देवता है जो कि पूजा करने से प्रसन्न होकर के हमारी किसी मांग को पूरा कर देंगे, और ना इस ढंग की पूजा करना उचित है। यदि मांग पूरा करने का इतना ही शौक है तो खूब परिश्रम करो, पूजा पाठ नहीं। एक प्रश्न और आता है, ये तमाम देवियां हैं, दुर्गा, काली, सरस्वती, संतोषी। इन देवियों के नाम क्या पुराणों में हैं? और यदि हैं तो उनके माता पिता के नाम क्या हैं? साहब लिखते हैं उन्होंने लिया है नाम संतोषी। ये तो बिल्कुल काल्पनिक है, इसका कोई इतिहास नहीं है। कुछ साल पहले एक फिल्म बनी थी जय संतोषी माँ, तो उन सिनेमा वालों की कृपा से इसकी उत्पत्ति और प्रचलन हुआ है। तो संतोषी तो एकदम काल्पनिक है। दुर्गा, काली, सरस्वती तथा कुछ अन्य देवियों के नाम भिन्न पुराणों में हैं। अब इनके माता पिता, उनके बारे में स्पष्ट तौर पर कुछ कहा नहीं जा सकता और आपस में भी काफी विरोध है। क्या करोगे सबके माता पिता का नाम जानकर? <laughs> खुद अपने माता पिता और उनकी आगे पहले की परंपरा का नाम मालूम नहीं होगा। इतिहास के जिन महापुरुषों का पता है उनके आदर्शों से प्रेरणा लेकर के जीवन सुंदर बनाओ। माता कौन है, पिता कौन है, इतिहास क्या है उनका, इस उधेड़ बुन में मत पड़ो। बस ऐसे ही छोटे छोटे प्रश्न हैं। अगला प्रश्न, क्या संतों के दर्शन तथा गंगा स्नान करने से पाप कटते हैं? संत दर्शन एवं गंगा स्नान और पूजा पाठ के भरोसे में पाप मत करो। किसी के दर्शन से पाप नहीं कट सकते।
औपचारिक पूजा पाठ के भरोसे पाप कटने का भरोसा करना अपने को धोखा देना है। जो पाप कर चुके हो उसका फल भोगना ही पड़ेगा, लेकिन जो हो गया वह हो गया। आगे से गलत करना एकदम बंद कर दो। गंगा स्नान करने से शरीर शुद्ध होता है, उसके साथ एक धार्मिक भावना जुड़ी है, इससे क्षणिक मानसिक संतोष होता है, इससे पाप नहीं कटते। जब छोटे छोटे थे और संगम में स्नान करने जाया करते थे तो घर के जितने सदस्य हैं वो सबके लिए डुबकी ली जाती थी। <laughs> किसी के घर में 15 सदस्य हैं तो जब डुबकी मारना शुरू करे गंगा जी में तो 15 डुबकी लेता था, और अगर छोटा बच्चा है और कुछ रह जाए तो फिर से फिर से उतना लेता था। मतलब पहुंचना चाहिए। अब छोटी सी नाक और छोटे से कान और ढप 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 डुबकी लेते लेते एकदम आंखें लाल हो जाती थी, लेकिन लिया जाता था। ये बहन के नाम, ये पिता के नाम, ये माँ के नाम, ये भाई के नाम, जो बहुत नज़दीक रहते थे उन सब का किया जाता था। ये मुझे अभी तक याद है। <laughs> कभी रह जाता था ना तो घर में आके बता देते थे तुम्हारा नहीं लिए हैं। <laughs> गंगा दर्शन, संत दर्शन और गंगा स्नान से क्षणिक मानसिक संतोष होता है, पाप नहीं कटते। संतों के दर्शन, विवेक वैराग्य संपन्न संतों के दर्शन और सत्संग से गलत कर्मों से हटकर सही जीवन जीने की प्रेरणा मिलती है। सतमार्ग में चलने से गलत कर्मों के संस्कार क्षीण होते जाते हैं और शुभ कर्मों के संस्कार पुष्ट होते हैं। इससे मन निर्मल होता जाता है। यही संतों के दर्शनों से पापों का कटना है। इसको ऐसे समझा जाए। एक और प्रश्न है, सदगुरु KABIR ने कहा है, पूरब दिशा हरि को बासा, पश्चिम अल्लाह मुकामा। कहने का भाव है, पूरब दिशा में हरि का वास है, पश्चिम अल्लाह मुकामा, पश्चिम की तरफ अल्लाह का मुकाम है, अल्लाह का वास है। तब वे दिल में कैसे मिलेंगे? उत्तर, KABIR साहब के कहने का भाव यह नहीं है कि पूरब दिशा में हरि का निवास है और पश्चिम में अल्लाह। हाँ, हिंदू लोग ऐसा मानते हैं कि पूरब की तरफ हरि का वास है, इसलिए वो पूरब की तरफ पानी देते हैं और पूजा करते हैं। मुसलमान भारत में पश्चिम की तरफ जिधर काबा पड़ता है उधर की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। KABIR साहब इस पंक्ति में हिंदू और मुसलमान दोनों की मान्यताओं को दर्शाते हैं। वे कहते हैं, राम और रहीम, ईश्वर अल्लाह, जिनको तुम पूरब पश्चिम या उत्तर दक्षिण दिशाओं में खोजते हो, वह कहीं बाहर किसी विशेष दिशा में नहीं है। हाँ, वह परम लक्ष्य तुम्हारे दिल में निवास करता है, वह तुम स्वयं हो। इसलिए परमात्मा और अल्लाह की तलाश में बाहर भटकना छोड़ दो। तुमसे अलग तुम्हारा परम तत्व कहीं बाहर नहीं है। थोड़ा इसको सुन लें, फिर आगे का प्रश्न करेंगे। दर्शन और धर्म ये दोनों अलग अलग चीज हैं। इस्लाम में दर्शन नहीं है। दर्शन मतलब फिलॉसफी, अनेक विचार। इस्लाम में दर्शन नहीं है, इसलिए इस्लाम कट्टर हो गया।
और जो हिंदू समाज है उसमें जो धार्मिक गुरु हुए वो दार्शनिक भी थे, तो दर्शन की वजह से इनके धर्म में लचीलापन है। आप किसी देवता को माने, किसी दूसरे को माने या ना माने, आप भगवान को माने या ना माने, परमात्मा को माने ना माने, आत्मा को मानते हैं, नैतिकता को मानते हैं, सदाचार को मानते हैं अगर, तो आप धार्मिक हैं। हिंदू समाज में दर्शन का इतना रोल रहा है कि धर्म कट्टर नहीं होने पाया। जो इस्लाम है, इस्लाम में दर्शन नहीं है, फिलॉसफी नहीं है। उनके जो मुखिया थे उन्होंने कह दिया, एक अल्लाह को मानोगे, उसके पैगंबर को मानोगे और उनकी कुरान को मानोगे तो तुम धार्मिक हो, मुसलमान हो, नहीं तो मुसलमान नहीं हो। हिंदुओं में इस ढंग का किसी ने कहने की हिम्मत ही नहीं जुटाई। क्यों? इतनी विचारधाराएं हैं कि जैसे इसको ऐसे समझिए, जैसे गुब्बारा है, गुब्बारा फूल सकता है, कितना, जितना उसकी क्षमता है, मैक्सिमम जितनी कैपेसिटी है उतना अगर उसमें हवा भरो तो वो फूल सकता है। तुमने कभी फुलाया ही नहीं। हिंदू धर्म में तमाम विचार हैं जिनका उसमें समन्वय है, इसलिए तमाम दर्शनों की वजह से हिंदू समाज बड़ा लचीला है। देवी मानो, देवता मानो, संत मानो, ईश्वर मानो, पूजा कर लो, मूर्ति की नहीं करो, तुम आत्मज्ञानी हो जाओ, बुद्ध हो, महावीर हो, नानक हो, ये सब हिंदू समाज में समाहित हो जाते हैं। क्यों? दर्शन अलग अलग है। इस्लाम में क्या है? इस्लाम में फिलॉसफी नहीं है, चिंतन नहीं है, विचार नहीं है, जैसा कह दिया गया बस वैसा मानो। हजरत मोहम्मद खुद गए थे मक्का में और उन्होंने वहाँ पर एक मंदिर था, उसे मंदिर ही कहेंगे, 365 मूर्तियाँ थीं। उन मूर्तियों को उन्होंने तोड़ना शुरू किया और उनके शिष्यों ने करके उन सारी मूर्तियों को तोड़ दिया और कहा murti pooja आज से नहीं होगी।
मूर्ति पूजा नहीं होगी। मूर्ति पूजा खत्म हो गई। और तब एक पत्थर पड़ा था, पत्थर ही पड़ा था, काला पत्थर। उस काले पत्थर को उठा करके उन्होंने मित्रों के साथ वहां रखा और कहा इसको पूज लेना बस हो गया। तो पूजते तो वो भी पत्थर ही हैं, लेकिन उसमें कोई चेहरा नहीं बना होता। और इस्लाम में आज भी मूर्ति पूजा नहीं करते हैं, चेहरा वाला चित्र नहीं पूजते हैं। हिंदुओं के यहाँ ऐसी कोई बात ही नहीं है। आप चाहो तो मूर्ति पूजो, चाहो तो मूर्ति मत पूजो, चाहो तो आत्मज्ञानी हो जाओ, चाहे तो भगत हो जाओ। इतनी विचारधाराएं हिंदू समाज में हैं, वो इसको उदार बनाती हैं। इस्लाम में कट्टरता इसीलिए है, इस्लाम में तलवार का जोर इसीलिए है कि उनके यहाँ विचारों का लचीलापन, विचारों की उदारता नहीं है। थोड़ी उदारता हिंदुस्तान में आकर के हुई है उनमें, लेकिन ज़्यादा नहीं। यह जो साखी सदगुरु KABIR की बीजक की है कि पूरब दिशा हरि को बासा, पश्चिम अल्लाह मुकामा। साहब ने इसके आगे भी कहा है, दिल में खोज दिलही में खोजो यह करीमा रामा। हिंदू पूरब की तरफ, मुसलमान पश्चिम की तरफ। जहां खोजना चाहिए वहां नहीं खोजते हैं, वो बाहर खोजते हैं। खोजना है तो अपने दिल में, हृदय में खोजो, तुमसे अलग तुम्हारा परम तत्व कहीं बाहर नहीं है। इस प्रकार उन्होंने समाधान दिया है। मैं KABIR पंथी हूं, लेकिन कंठी माला नहीं पहनता। जब कभी सत्संग में जाना होता है तो पहन लेता हूं, या कोई संत आने वाले होते हैं तब पहन लेता हूं। ऐसा करना गलत तो नहीं है गुनेन साहब? ठीक है? ठीक नहीं है भाई। KABIR पंथी तो है ही हैं, कभी कभी पहन लेते हैं, कभी नहीं पहनते हैं।
क्या ऐसा करना ठीक है? साहब लिखते हैं, फैशन के नाम पर लोगों को कुछ भी पहना दो, लोग स्वीकार लेते हैं और पहनते हैं। तो फिर सात्विक वेश या सात्विक चिन्ह को पहनने में संकोच क्यों? फिर भी यदि किसी प्रकार के धार्मिक वेश रखने या पहनने के लिए मन स्वीकार नहीं करता तो कोई हर्जा नहीं है। नहीं पहनते हो तो मत पहनो, लेकिन यदि संतों के आने पर और कहीं सत्संग में जाते समय कंठी माला पहना जाता है तो यह सिर्फ दिखावा है, यह पाखंड हो जाता है, यह स्वयं को धोखा देना है। कंठी माला पहनते हो तो हर समय पहनो, और नहीं पहनते हो तो किसी समय न पहना जाए। मैं KABIR पंथी हूं लेकिन कंठी माला नहीं पहनता। कभी कभी जब संतों को आना होता है या मुझे सत्संग में जाना होता है तब पहन लेता हूं। ऐसा करना ठीक है? साहब ने कहा नहीं, ठीक नहीं है। पहनना है तो हर समय पहनो, धोना हो, साफ करना हो तब उसको हटा देना ठीक है, लेकिन कभी पहना जाए कभी हटाया जाए यह ठीक नहीं है। क्या रावण के 10 सिर एवं 20 हाथ थे? वो महाभारत रामायण में जो श्री रामानंद सागर ने प्रस्तुत किया था टीवी में, उसमें अरविंद त्रिवेदी ने रावण का रोल किया था। वो इतना मशहूर हुए थे कि बाद में वो 2 बार लोकसभा के सांसद चुने गए थे, चुनाव लड़े थे। अभी उनका शरीर छूट गया। तो कभी कभी रामानंद सागर ने कभी कभी दिखाया उनके 10 सिर। कभी कभी जब कोई खास घटना आती थी तब 10 सिर दिखाते थे और उनकी 20 भुजाएं दिखाते थे। तो क्या रावण के 10 सिर में 20 हाथ थे? <laughs> एक बार वैज्ञानिकों की एक सभा थी, तो मोदी जी उसमें गए हुए थे बोलने के लिए। तो मोदी जी ने कहा हमारे यहाँ तो सर्जरी बड़ी ऊंचे क्लास की हुआ करती थी, गणेश जी को देखो, हाथी का शरीर और मुंह जोड़ है, वो सर्जरी की निशानी है हिंदुस्तान की। मुझे लगा दूसरा उदाहरण वो रावण का भी दे सकते थे कि देखो हमारे यहाँ एक रावण हुआ था जिसके 10 सिर हुआ करते थे और 20 भुजाएं होती थी, ऐसा दुनिया में और कहीं नहीं हुआ। तो वो उदाहरण वो भूल गए थे, इसलिए मुझे हंसी आई। डॉक्टर बेचारे चुपचाप बैठ करके सुनते रहे, वैज्ञानिक क्या करें, प्रधानमंत्री बोल रहा है, अब किससे लेकर के रोएंगे। तो कल्पना है, प्योर फिक्शन है। क्या रावण के 10 सिर में 20 हाथ थे? अनेक रामायणों में रावण के 10 सिर में 20 हाथ बताए गए हैं। कितनी रामायण है? भारत से चल करके रामायण मलेशिया, थाईलैंड, इंडोनेशिया, इन सब क्षेत्रों में रामायण पहुंची है। और आप जानते हैं बौद्धों में भी रामायण है, जैनियों के यहाँ भी रामायण है, भारत में भिन्न भिन्न जगहों पर रामायण है। 500 रामायण के प्रकार मिलते हैं, 500 टाइप्स ऑफ रामायण, 500 तरह की रामायण है। जैनियों के यहाँ जो रामायण मिलती है उसमें राम और सीता भाई बहन है, वो एक प्रकार है रामायण का। 500 तरह की रामायण लोगों में प्रचलित हैं अपने अपने ढंग की। इतना विस्तार है रामायण का भारत और भारत के बाहर। तो इसलिए साहब लिखा कि अनेक रामायणों में रावण के 10 सिर एवं 20 हाथ बताए गए हैं। वास्तविकता यह है कि जैसे सभी आदमियों के एक सिर और 2 हाथ होते हैं, वैसे रावण के भी एक ही सिर और 2 हाथ थे। जब रावण पंचवटी में सीता का हरण करने के लिए सीता के सामने गए हैं, तब उनके एक सिर और 2 हाथ बताए गए हैं।
आगे चलकर जब सीता की खोज में हनुमान जी लंका गए हैं तो वहां राजभवन में सीता की खोज करते हुए उत्तम कीमती पलंग पर सोया हुआ एक व्यक्ति दिखाई पड़ा जो कि रावण है। उसके दो हाथ हैं और एक सिर है। वाल्मीकि रामायण में भी रावण के दो हाथ एक सिर बताया गया है। यह जो 10 सिर और 20 हाथ होने की बात, यह अलंकारिक कथन है। इसका इतना ही अर्थ है कि मानो उसके 10 सिर हैं, अर्थात वो बहुत विद्वान है, और 20 हाथ वाला है, बहुत बलवान है। बस इसका इतना ही अर्थ है। जैन रामायण के अनुसार बचपन में रावण के गले में पड़ी हुई माला की मड़ियों में उसका पिता रावण के सिर के 10 प्रतिबिंब देखकर कहता है कि तेरी तो 10 गर्दनें हैं। वो एक माला पहनता है, उसमें उसके प्रतिबिंब आते हैं। तो उसका पिता कहता है कि तेरे तो 10 गर्दन हैं, लेकिन वहां भी रावण का एक ही सिर बताया गया है। वो माला में जो मड़ियां हैं, उन मड़ियों में उसके सिर के प्रतिबिंब दिखते हैं, इसकी वजह से उसे 10 सिर वाला कहा गया है। रामानंद सागर जब रामायण बना रहे थे तो उसमें आया कि हनुमान जी को बिना पूंछ वाला दिखाएं, न पूंछ दिखाएं। तो उन्होंने बैठा करके एक मीटिंग की और कुछ पंडित लोगों को बुलाया, रामायण के मर्मज्ञ लोगों को बुलाया कि हनुमान जी को पूंछ वाला न दिखाएं तो क्या दिक्कत है, बिना पूंछ वाला ही दिखाएं। तो लोगों ने कहा वो जनता स्वीकारेगी नहीं बिना पूंछ वाला। और फिर वो लंका में आग लगाई जाती है, लगती है, तो वो हनुमान जी की पूंछ में जो है बत्ती बनाई जाती है, तब वो अशोक वाटिका जलती है। तो कैसे होगा? और इतना ही नहीं, उनका मुंह भी थोड़ा सा दूसरे ढंग का होना चाहिए।
तो उन्होंने फिर वैसा ही किया जैसा जनता चाहती थी। उसका मुंह जो फुलाया गया, दारा सिंह को उन्होंने चुना था तो उसका मुंह फुलाया गया और पूंछ अलग से बांधी गई। तो जैसे वो हनुमान जी के साथ उनकी पूंछ जुड़ी हुई है, वैसे रावण के साथ उसके 10 सिर जुड़े हुए हैं और ये अलंकारिक है। लेकिन चूंकि जनता में उनकी वैसी इच्छा भी है इसलिए वैसे ही चलता है। संसार की असारता जान लेने पर भी मोह नहीं छूटता। संसार की असारता जान लेने पर भी हमारे मन का मोह नहीं छूटता। क्यों? इसलिए कि संसार की असारता का पूरा बोध अभी नहीं हुआ है। अभी जो जानते हो, अभी जो ज्ञान है वह सतही है और वाचिक। वाचिक माने मुंह से कहा हुआ है वो सुन लिए हो, बस सतही है, गहराई में अभी वो पैठा नहीं है। मन में अभी सूक्ष्म रूप से भोगों की कामनाएं बनी हुई हैं और उनको दूर करने के लिए हमारे में भी प्रयत्नों की कमी है, हम कोशिश नहीं कर रहे हैं। तो जो ज्ञान है वह ऊपर ऊपर है और जो सांसारिक सुख का राग है वह भीतर है, गहरे धंसा हुआ है और हम उस राग को हटाने की कोई कोशिश नहीं कर रहे हैं। जिस दिन संसार की असारता ठीक से समझ में आ जाएगी, उस दिन तुम्हें पूछना नहीं पड़ेगा कि मोह क्यों नहीं छूटता।
कहते हैं कि संसार में उसी का मरना सार्थक होता है जिसका अंत भला होता है। इसका भाव क्या है? अंत भला कैसे होता है? अंत भला होने का भाव है कि मृत्यु के समय में मन में किसी प्रकार का संताप या पश्चाताप ना हो और मन में इस बात का संतोष होना कि जो करना चाहिए था वह हमने कर लिया है। लेकिन जो जीवन में गलत कर्म करता रहेगा उसका अंत भला नहीं हो सकता। गलत करने पर पूरा जीवन चंचलता में, दुख में और अशांति में जलता है और जीवन के अंत में भी खाली हाथ जाने की पीड़ा होती है। इसलिए यह कहा गया है कि जिसका अंत भला उसी का मरना सार्थक है। इसी से जुड़ा हुआ प्रश्न है, संसार से एक दिन जाना है ऐसा जानते हुए भी हम माया मोह में क्यों पड़े रहते हैं? क्योंकि अभी और अधिक देखने, सुनने, भोगने की इच्छा बनी हुई है। ज्ञान जब तक हृदय की गहराई में और आचरण में नहीं उतरता तब तक माया मोह का फंदा नहीं टूटता।
आपको भी तो मालूम है कि एक दिन मुझे संसार को छोड़कर जाना है और उस समय कुछ साथ में नहीं जाएगा। तो कोशिश करें अभी से सबका मोह छोड़ करके जीवन जिएं और आप देखेंगे कि पूरा जीवन आनंद से परिपूर्ण हो जाएगा। मोह को तुमने अपना प्राण समझ रखा है, वह जीवन के लिए फांसी है, ऐसा समझो। एक साहब के जो प्रश्नों के जो उत्तर हैं वो बड़ा साहस देते हैं, हिम्मत देते हैं। कई बार पहले कार्ड आया करते थे, कार्ड लिख करके कोई भेज देता था कि इस कार्ड को आगे 10 लोगों को भेजो तो लाभ मिलेगा, नहीं तो तुम्हें नुकसान हो जाएगा। अब व्हाट्सएप में आ गई हैं चीज़ें, ये व्हाट्सएप को आगे फॉरवर्ड करो इतने ग्रुप को, नहीं तो तुमको नुकसान होगा। ऐसा ही एक प्रश्न है। कई बार ऐसा कार्ड या पर्चा मिलता है जिसमें लिखा रहता है कि किसी खास स्थान या मंदिर में किसी आदमी को देवी जी या हनुमान जी या किसी नाग देवता ने दर्शन दिया है और कहा है कि जो मेरे नाम से इतने कार्ड लिखकर या पैम्पलेट छपवा कर बांटेगा उसे ऐसा लाभ होगा, और जो इसे फाड़ कर फेंक देगा तो उसकी यह हानि होगी। तो क्या यह सही है? यह धूर्तों का प्रपंच है। <laughs> जो कमजोर मन वाला है, जो भावुक है, वह व्यक्ति ही ऐसा कार्ड या पर्चा पढ़कर भ्रम में पड़ता है। सुनो, ऐसा कार्ड मिले तो उसे तुरंत फाड़कर फेंक देना चाहिए। कार्ड को फाड़कर फेंक देने से कोई हानि नहीं है। हाँ, ऐसा कार्ड लिखकर पर्चा छपवा कर बांटो तो उससे समय, शक्ति और पैसे की हानि अवश्य होती है। अरे भाई, पोस्ट ऑफिसों में पोस्ट कार्डों का अभाव होता है, और तुम ऐसी गलत चीज़ों को फैला रहे हो, उसमें वेस्ट कर रहे हो, और पोस्टमैन को ऐसे कार्डों को बांटने के लिए बिना ज़रूरत के परिश्रम करना पड़ता है। इसलिए इस झांसे में मत फंसो। क्रोध और जलन में क्या फर्क है? जलन, जलन माने ईर्ष्या, किसी के प्रति ईर्ष्या रखना और किसी के प्रति क्रोध, इन दोनों में क्या फर्क है? जब हमारे मन की किसी कामना की पूर्ति में किसी की बाधा पड़ती है या अनसुहाती बातें हम सुनते हैं, तब क्रोध होता है। क्रोध हमारे मन की कामनाओं की पूर्ति में जब बाधा पड़ती है तब क्रोध होता है। और जलन, ईर्ष्या कब? किसी दूसरे की उन्नति एवं सुख समृद्धि देखकर हमें जो मन में ताप होता है उसे ही जलन या ईर्ष्या कहते हैं। क्रोध और ईर्ष्या दोनों से ही हमारा मन जलता है, इसलिए इससे साधक को बचना चाहिए। एक प्रश्न आया है, जन्म के समय विवाह में लोग प्रसन्नतापूर्वक दावत देते हैं, लेकिन किसी की मृत्यु होने पर दुख की स्थिति में भी दावत क्यों दी जाती है? किसी का जन्म हुआ है, किसी के घर में विवाह है तो दावत देना समझ में आता है, लेकिन अब कोई मर गया है और उसके घर में दावत दी जा रही है, यह समझ में नहीं आता। ऐसा क्यों? सामाजिक रस्म और रूढ़ी के कारण।
सामाजिक रस्म एवं रूढ़ि के कारण। किसी की मृत्यु हो जाने पर मृत्यु भोज के समय पकवान बनाना, हजारों रुपए खर्च करना, यह तो गलत है ही। किसी के जन्म का उत्सव मनाना या विवाह का, उसमें भी बहुत तामझाम, प्रदर्शन, लोगों को बहुत खिलाना, अनावश्यक खर्च करना, यह भी गलत है। प्रदर्शन और दिखावा छोड़कर मर्यादित खर्च करना चाहिए। हिंदुओं की शादियां इसीलिए इतनी महंगी हैं। मुसलमान की शादियों में इतना दिखावा नहीं होता, इतना खर्चा नहीं होता। मुसलमान लोग दिन में शादियां करते हैं तो लाइट, टेंट, तामझाम का खर्चा बच जाता है उनका। दिन में गए, बीच में एक पर्दा लगा लेंगे, एक तरफ कन्या पक्ष के लोग बैठ जाते हैं, एक में युवक पक्ष के लोग बैठ जाते हैं। मौलवी आता है, एक मौलवी हमसे कहते थे, हम लोगों को कुछ नहीं मिलता है, एक विवाह करवाने का 500 रुपया मिलता है बस। और आपके यहाँ देखिए इतने नेग चढ़ते हैं पंडित के लिए, नाऊ के लिए, नाउन के लिए, और हमारे यहाँ तो बस एक बार हम बोल दिए कबूल है तुम्हें, लड़की ने कह दिया कबूल है, लड़के ने कह दिया कबूल है, बस हमारा काम खत्म, फिर हमारी कोई अहमियत नहीं। तो उनके यहाँ शादी को इतना हल्का रखा गया है। और हिंदुओं के यहाँ तो जिस दिन शादी होती है सबको लगता है कि लगता है मैं राजा हूँ क्या, कि राजकुमार हूँ। सबको एक झूठा भ्रम कुछ घंटों के लिए हो जाता है। मृत्यु के समय खर्च करना यह तो गलत है ही, जन्म और विवाह के अवसर पर भी अनावश्यक खर्च गलत है। मृत्यु के संदर्भ में साहब लिखते हैं, यह समझना चाहिए कि जाने वाला मृतक अपने पीछे कुछ संपत्ति छोड़ जाता है जो कि उसके परिवार वालों को बिना परिश्रम के मिल जाती है। तो घर वालों का कर्तव्य है कि वे उस संपत्ति का उपयोग केवल अपने लिए ना करें, उसको वो 3 जगहों पर जरूर लगाएं। पहला, जो पवित्रात्मा संत हैं उनकी सेवा में। दूसरा, जो अभावग्रस्त दीन दुखी हैं उनकी सेवा में। और तीसरा, लोक कल्याणकारी कामों में। यही उसके प्रति सच्ची श्रद्धांजलि है। तो मृत्यु के समय जो लोग श्राद्ध करते हैं उसको साहब ने कहा अगर बुलाना ही है, करना ही है तो एकदम साधारण कर दो, और जो पैसे हैं वो जहाँ उचित हो, दीन दुखियों में, सामाजिक सेवा में, धार्मिक कार्यों में, लोक कल्याणकारी कामों में, यहाँ लगाएं। वही सच्ची श्रद्धांजलि, वही सच्चा श्राद्ध है। लेकिन फिर यहीं पर पुरोहित आ जाते हैं। पुरोहित उसका कर्म कांड, उसका लालच, ये मजबूर कर देते हैं लोगों को। इस प्रकार ये थोड़े से प्रश्न और उनके उत्तर यहाँ से बताए गए। साहेब बंदगी साहेब।